नमस्कार, lead India Publishers Association के इस सेशन सवाल आपके में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। ये सवाल जो है बहुत सारे लोगों ने पूछा है, निखिल जी ने पूछा है, परवीन अग्रवाल जी ने पूछा है, योगेश जी ने पूछा है। PRO Letter क्या होता है या authority Letter क्या होता है या फिर DPRO क्या होता है। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि PRO और DPRO होता कौन है। दरअसल ये सभी सरकारी विभागों में एक पद होता है जो सरकार की सूचनाएं मीडिया के माध्यम से जनता को देने का काम करता है। इसे जिला सूचना अधिकारी कहते हैं। इसका काम होता है कि जो भी सरकार इंफॉर्मेशंस दे रही है वो विभिन्न पत्र पत्रिकाओं और TV channel और जो भी वहाँ पर मीडिया है उसको पहुँचाए। अब फिलहाल digital platforms भी आ गए हैं। digital platforms में websites को जो है थोड़ी बहुत अहमियत मिलती है। YouTube channels जो हैं वो डिपेंड करता है कि वहाँ का जिला सूचना अधिकारी से उसके संपर्क कैसे हैं, वो उसको सूचना देता है क्या नहीं देता है, ये उसके ऊपर निर्भर करता है। अब आपने जानना चाहा है कि authority Letter क्या होता है। Authority Letter PRO या DPRO की तरफ से जारी नहीं होता, इसमें उसका कोई रोल नहीं होता। ये letter जो होता है वो अखबार का या फिर किसी भी TV channel का संपादक इशू करता है। ये authority Letter ये बताता है कि हमने इस जिले में इस संवाददाता या reporter को नियुक्त किया है। यदि कोई भी ऐसी सूचना है जो सरकार सर अखबारों के माध्यम से किसी को देना चाहती है या मीडिया के माध्यम से देना चाहती है तो वो इस संवाददाता को दे। आजकल DPRO लोग एक व्हाट्सएप ग्रुप चलाते हैं और उस ग्रुप में उस जिले के जितने रिपोर्टर्स होते हैं उनको लिस्टेड करके रखते हैं और कोई भी समाचार होता है वो व्हाट्सएप ग्रुप में छोड़ देते हैं और रिपोर्टर्स वहां से उस समाचार को लेते हैं। पहले ये काम email के द्वारा या फिर, अ, फ़ोन पे संपर्क करने के साथ होता था। इसके अलावा जिला सूचना अधिकारी का ये भी काम होता है कि जो, अ, जिले के अंदर कोई भी अगर प्रेस ब्रीफिंग हो रही है, प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, तो वो उसको भी ऑर्गेनाइज करता है और बाकी सभी, सभी को उसमें पत्रकारों को इनवाइट करता है। तो ये हुआ DPRO और उसके बारे में पूरी जानकारी। Authority Letter के बारे में मैं आपको थोड़ा सा अलग से बता देती हूँ। यदि आप अखबार या वेबसाइट या फिर किसी satellite channel के प्रतिनिधि हैं तो वो आपका संस्थान जो है आपके नाम से वो letter जारी करेगा और वो DPRO को देगा। DPRO के ऊपर निर्भर है कि वो आपको उसमें लिस्टेड ग्रुप में लिस्टेड करता है या फिर नॉर्मल ग्रुप में लिस्टेड करता है। इसमें भी दो ग्रुप होते हैं, एक एक्रेडिटेड जर्नलिस्ट के लिए होते हैं। तो यदि आप भी काम स्टार्ट कर रहे हैं, अपना संवाददाता आपने नियुक्त किया है या आप खुद संवाददाता हैं, reporter हैं, तो आप जाइए और अपने editor से एक letter लिखवाइए वो DPRO को सूचित करने वाला letter होगा, मीन्स वो बताएगा उसको कि हमने इस अमुक reporter को अमुक जिले में कवरेज करने के लिए नियुक्त किया है। थोड़ा फॉर्मेट भी बता देते हैं कि अगर आपको ये letter जारी करना हो तो आप कैसे जारी करेंगे। सबसे पहले आपको वहाँ के जिला संपर्क अधिकारी का जो है डेजिग्नेशन डालिए, क्योंकि पद पर पद वही रहता है, हो सकता है व्यक्ति बदल जाए। तो आपको DPRO जो भी आपका जिला है वो जिला और जो स्टेट है वो स्टेट वो डाल के उसके बाद में नीचे डालेंगे सब्जेक्ट। तो उसमें आप डाल सकते हैं, एक छोटा सा नोट डाल सकते हैं रिगार्डिंग ऑथोराइजिंग या फिर appointing such and such person, जो भी आपने अपॉइंट किया है उसका नाम डाल देंगे। अब नीचे से शुरू करेंगे आप और वहाँ पर अपना कंटेंट डाल देंगे। अगर आप वेबसाइट चलाते हैं या फिर आप YouTube चैनल चलाते हैं तो आपको वहाँ पर मेंशन करना होगा अपने चैनल का नाम, उसके बाद में उसके रजिस्ट्रेशन की अथॉरिटी, क्योंकि YouTube चैनल या फिर वेबसाइट MSME से होते हैं रजिस्टर्ड, तो आपको वहाँ पर उद्योग आधार का नंबर डालना होगा। और उसके बाद में और ये बताना होगा कि आप ये चैनल हैं, आपका उद्योग आधार नंबर ये है और आपके reporter ये हैं और इस जिले में कार्य करने के लिए इन्हें नियुक्त किया गया है या ऑथोराइज किया गया है। इसके साथ ही उनका email आईडी यानी अपने reporter का email आईडी और उसका मोबाइल नंबर भी आप वहाँ letter में मेंशन कर दें। ये सब letter हेड पर होगा। उसके बाद आपके सिग्नेचर रहेंगे या आपके editor के सिग्नेचर रहेंगे और ये letter आप देकर अपने reporter को जिला सूचना कार्यालय में भेज सकते हैं। इसके बाद वो जिला सूचना अधिकारी को प्रॉपर तौर पे आपकी तरफ से सूचना दे दी जाएगी कि भाई हमने अपने संस्थान के लिए समाचारों को कवर करने के लिए इस reporter को रखा है। उम्मीद करती हूँ इस सवाल का आपको जवाब दे सकी होंगी। इसके संबंध में अगर आपकी और भी कोई क्वेरी हो तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को अपना सहयोग और स्नेह देने के लिए आपका बहुत-बहुत आभार। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।